बच्चों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel maths with Amar Jha में। इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का मिशन गणित का दिनांक 15 दिसंबर 2023 का WRKSHEET लेकर के उपस्थित हूँ। ये अभ्यास प्रश्न है। कक्षा नौवीं की कक्षा अध्यापिका वीर का परिणाम विश्लेषण तैयार कर रही है। वह नीचे दिखाए गए डबल बार ग्राफ का उपयोग करके आठवीं और नौवीं, आठवीं यानी बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस और सत्रह इक्कीस बाईस में दो हज़ार इक्कीस बाईस और कक्षा नौवीं के दो हज़ार बाईस तेईस में प्राप्त वीर के अंकों की तुलना कर रही है। यानी preparing result analysis of Veer, she compare marks of Veer obtaining class eight and class nine using double bar graph. Yellow colour से इसमें, अ, जो है 2021-22 का यानी आपको, अ, आठवीं का दिखाया गया है और 22-23 में ग्रीन से दिखाया गया है। तो देखिए कह रहा है, इसको देख करके कह रहा है which subject has shown maximum improvement, यानी, अ, किस सब्जेक्ट में सबसे अधिक सुधार हुआ। तो आप देख सकते हैं सबसे अधिक, अ, जो डिफरेंस किसमें आपको दिख रहा है, सबसे अधिक डिफरेंस आपको गणित में दिख रहा है, तो ये गणित में स-, टिक लगा है। दूसरा कह रहा है किस सब्जेक्ट में खराब प्रदर्शन हुआ, यानी in, uh, which subject performance got deteriorate, यानी किसमें खराब हुआ है। तो पीले से किसमें छोटा है, इंग्लिश में, पीले से छोटा है ग्रीन वाला, तो इंग्लिश में, इसमें गणित था, इसमें इंग्लिश है। अब कह रहा है in which subject the performance is at par, यानी किस सब्जेक्ट में प्रदर्शन बराबर ही है। तो किस सब्जेक्ट में प्रदर्शन एक जैसा है, देखे बार ग्राफ को, तो ये दोनों एक जैसा किसमें दिख रहा है, हिंदी में, तो हिंदी ऑप्शन सही होगा। कह रहा है अगला है किस गणित के विषय में कितने अंकों का, न, मतलब, अ, गणित के अंकों में प्रदर्शन में कितना सुधार हुआ, अर्थात, अ, by how marks the performance got improved in subject maths. तो यहाँ पे देखिए maths में कितने का, अ, डिफरेंस आया, यहाँ पे 30 था, यहाँ पे 60 है, तो कितने का डिफरेंस है, 30 मार्क का, तो यहाँ पे 30 आंसर सही होगा। अ, अब अगला सवाल पूछ रहा है What is percentage of marks obtained by Veer in class ninth? Percent निकालना है, यानी पर सौ निकालना है। तो पहले इसका देखें तो लग, ये पूरी तरह से लगभग साठ है और इसमें बार ये पचपन के बराबर बैठ रहा है और ये पचास के आसपास है और ये जो है आपको फोर्टी फाइव है और ये सिक्सटी है। ये इस तरह से है। ग्राफ पेपर में पूरी एक्चुअल कैलकुलेशन आ जाएगी। तो इस सबको जोड़िए तो ये कुल मार्क्स कितना लाया, साठ प्लस पचपन प्लस पचास प्लस पैंतालीस प्लस साठ, इस सबको जोड़े तो ये हो जाता है साठ और पचास एक एक सौ दस और ये जोड़ेंगे तो एक सौ सत्तर और ये सौ हो जाता है तो दो सौ सत्तर हो गया कुल मार्क्स। अब यहाँ पे कंफ्यूजन दिया हुआ है, यदि ये टोटल मार्क्स नहीं दिया हुआ लेकिन ऑन एन एवरेज मतलब सब पे जो है मैक्सिमम मार्क यहाँ पे चालीस दिया हुआ, लेकिन आप जानते हैं जो कि सौ मार्क्स का पेपर है, होता है एक दो तीन चार पाँच, पाँच सब्जेक्ट है तो पाँच सौ हो गया और इसको हम सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तभी परसेंटेज में आएगा। ये पूरी तरह से मिल नहीं रहा है, लगभग अप्रोक्स आएगा। तो ये करेंगे तो सत्ताईस को करेंगे पाँच पच्चीस पच्चीस और पाँचों के बीस, लगभग चौवन परसेंट, चौवन के आसपास आपको यहाँ पे पचपन, यहाँ पे चौवन परसेंट दिया हुआ है। तो सही आंसर चौवन परसेंट इसका आंसर आ गया। तो ये था आज का WRKSHEET. उम्मीद है समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। धन्यवाद।